हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आईआरएफसी के बारे में। यहाँ पे जो ओवरऑल डिस्कशन रहने वाला है वो बेसिकली इस चीज़ पे रहने वाला है कि जिस अकॉर्डिंग आईआरएफसी में तेज़ी बन चुकी है तो क्या हमें अभी भी पोजीशन होल्ड करनी चाहिए या फिर यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग करके निकल जाना चाहिए। और बाकी की जो अपडेट्स हैं वो तो हम इसमें कवर करेंगे। तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए, सारी चीज़ अच्छे से समझ में आएगी। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करो, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जल्दी से अपने कमेंट सेक्शन वाले पार्ट पे चलते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जब मैं आईआरएफसी पर वीडियो बना रहा था और जब उसमें कोई बड़ा मूवमेंट नहीं आ रहा था तब लोगों की थिंकिंग क्या थी। तब लोग बोलते थे क्यों बकवास करते हो यार। फिर अगर आप देखोगे तो एक दूसरा कमेंट आया, होता कुछ नहीं है, काम नहीं है इसलिए रोज़ एक बात फालतू की पब्लिक को उल्लू बना रहे हो। और आज आप देख सकते हो कि मोमेंटम बना है या नहीं, क्या यहाँ पे लोगों को मैंने उल्लू बनाया है, बकवास की है, वो आप सबके सामने रिजल्ट सामने ही है। फिर अगर आप देखो तो किसी ने इसमें एक कमेंट किया था कि सर इसमें एंट्री ले सकते हैं, तो नीचे एक कमेंट आया है तो अभी तक क्या कर रहे थे, इस टाइप से इन्वेस्टमेंट करोगे तो जल्दी ही डूबोगे। भाई ऐसे किसी को रोस्ट मत किया करो। आगे अगर हम यहाँ पे देखें तो कल मैंने एक आपको कमेंट पढ़ के बताया था जिसमें किसी ने मेंशन किया था कि ओवर एक्टिंग लगती है भाई थोड़ा, तो उसके रिवर्ट में आया तो भाई तू इन्फॉर्मेशन पे ध्यान देना, तूने कौन सा कोई पिक्चर का हीरो साइन करना है। <laughs> तो ये सारी चीज़ें चलती रहती है कमेंट में, आप भी यहाँ पे कमेंट करिए, मैं उसको भी हाईलाइट अगली वीडियो में करने वाला हूँ। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं ओवरऑल आज के मार्केट के बारे में। तो आप देखो मार्केट में क्या कुछ हुआ है कि आज की जो क्लोजिंग हुई है वो पॉजिटिव हुई है। करीबन 480 पॉइंट सेंसेक्स बढ़ते हुए नजर आया है। निफ्टी 50 में करीबन 135 पॉइंट, निफ्टी बैंक में 366 पॉइंट और निफ्टी मिड कैप में भी 300 पॉइंट का मूवमेंट है। यानी कि एक अच्छे खासे पॉइंट्स के साथ आज जो यहाँ पे वीकली क्लोजिंग है वो देखने को मिली है। और इसी बीच अगर हम यहाँ पे बात करें आईआरएफसी की, तो आईआरएफसी में भी आज जो है वो एक बड़ी तेज़ी फिर से बनी थी, यानी कि जो ओवरऑल मोमेंटम था एक बहुत बड़ा फिर से बन गया था। करीबन अड़तालीस रुपये तीस पैसे तक का हाई बनाया, 48.30 का, लेकिन क्लोजिंग जो हुई है वो लगभग पैंतालीस रुपये पे, यानी कि 44.95 और आधे परसेंट के मूवमेंट के साथ। तो हाई तो आपने यहाँ पे देख लिया कि अड़तालीस रुपये तीस पैसे जो हम लोगों ने एक एस्टिमेशन लगाया था कि पचास रुपये तक शायद इस वीक में जाए, वो तो यहाँ पे पूरा नहीं हुआ, लेकिन हाँ उसके आसपास ज़रूर मोमेंटम गया। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो आज इतना बड़ा जो मोमेंटम बन रहा था वो क्यों रह गया, क्योंकि आज वॉल्यूम जो है वो कंपैरेटिवली कम हुआ। कल के दिन 50 करोड़ का वॉल्यूम था, आज के दिन 30 करोड़ का वॉल्यूम है, यानी कि लगभग आधा है। और इस वजह से ही आज वो बहुत बड़ा मोमेंटम बन नहीं पाया। एक हफ्ते का अब जो एवरेज सुधर के हो गया है वो हो गया है 27 करोड़, एक महीने का हो गया है 10 करोड़। और वहीं अगर हम इसकी रिटर्न प्रोफाइल देखें तो वो भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन बनती हुई नज़र आ रही है। वाई टी डी यानी कि इस साल में अभी तक 38% के रिटर्न्स हैं।
एक हफ्ते में करीबन साढ़े अट्ठाईस परसेंट एक हफ्ते में। आप समझो कि चीज़ें कैसी चल रही हैं। एक महीने में छत्तीस, थर्टी सिक्स परसेंट, तीन महीने में बत्तीस परसेंट, छः महीने में चवालीस, एक साल में एक सौ ग्यारह परसेंट, दो साल में नब्बे परसेंट। तो ये कुछ ट्रैक रिकॉर्ड है अभी तक रिटर्न का जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एक रिपोर्ट निकल के आई थी तो उसमें क्या बताया गया था कि जो IRFC का स्टॉक है वो बुलेट ट्रेन की स्पीड की तरह भाग रहा है और अभी इसका जो प्राइस है वो पचास रुपये से भी कम है। इन्वेस्टर का जो अमाउंट है वो एक साल के अंदर अंदर डबल हो चुका है। यहाँ पे बात करी जा रही है IRFC के बारे में। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे 2023 में जो शेयर है वो एक बहुत बड़ी परसेंटेज के साथ बढ़ चुका है और पिछले वीक ही समझ के चलो वही एक मोमेंटम बनाने वाला वीक रहा है। और इसमें अगर आप देखोगे तो इन्वेस्टर के जो पैसे हैं एक साल में लगभग आपको दुगने से भी ज़्यादा होते हुए नज़र आए। तो ये एक बेहतरीन चीज़ जो है वो यहाँ पे बनी है। अब क्या कुछ चीज़ें हो रही हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि इनका जो MOU साइन हुआ था तो वो तो आप सभी को पता है कि क्या कुछ चीज़ें हो रही है, लेकिन उसके बीच में अगर आप देखोगे तो चीज़ें क्या बन रही हैं कि यहाँ से जो शेयर है वो आपको सीमेंट सेक्टर में भी जाते हुए नज़र आ सकता है, यानी कि वहाँ पे जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको एक्सप्लोर कर सकता है। वहीं अगर आप देखोगे तो और भी बहुत सारे सेक्टर्स में आपको जो IRFC वो अपनी रीच करते हुए नज़र आ सकते हैं, जिससे अगर आप देखोगे जैसे एनर्जी, मिनरल्स, सीमेंट ट्रांसपोर्ट, इन सारे एरियाज़ में अब जो है वो शेयर यानी कि जो IRFC है वो एक्सप्लोर करने वाला है। और डेफिनेटली यहाँ से अगर आप देखोगे तो एक बड़ा मोमेंटम जो है बनते हुए नज़र आ सकता है, क्योंकि अभी तक तो ये केवल रेलवे तक ही लिमिटेड था, लेकिन अब ये MOU साइन करने के बाद जब ये डिफरेंट सेक्टर्स का एक्सप्लोरेशन होगा तो फिर आप समझो कि ये जो IRFC है वो कहाँ से कहाँ तक जा सकता है। आपको मैंने कल एक न्यूज़ बताई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो ओवरऑल सरकार है यानी कि इंडियन रेलवेज़ के लिए एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट जो है वो आने वाला है करीबन पच्चीस हज़ार करोड़ के आसपास का, और इसमें बहुत सारी कंपनीज़ को फ़ायदा होने वाला है। BHEL का नाम था, रिट्स का नाम था, RVNL का नाम था, इरकॉन का नाम था, लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी नज़र आ रहा है इस पर्टिकुलर सिनेरियो का वो है IRFC। क्योंकि कल मैंने पूरी तरीके से आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि कैसे जब इन कंपनीज़ को फ़ायदा होगा, जब इन कंपनीज़ को कॉन्ट्रैक्ट्स मिलेंगे तो ये इनको रिक्वायरमेंट होगी फंडिंग की। और बेसिक चीज़ है एकदम कि आपको कुछ भी कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह करना है, कुछ भी चीज़ों का मैन्युफैक्चरिंग, कंस्ट्रक्शन कुछ भी करना है, फंडिंग की रिक्वायरमेंट होती है और वो फंडिंग जो अरेंज कराता है वो है IRFC। तो इसका बिजनेस ही अपने आप में एकदम यूनिक है जिसमें लॉस होने के चांसेस बिल्कुल ना के बराबर होते हैं, और फिर ऊपर से अगर ऐसे फंडामेंटल्स हों तो फिर तो डेफिनेटली चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाती हैं। अब जो ओवरऑल यहाँ से माहौल बनते हुए नज़र आ रहा है उससे तो नज़र आता है कि जो जो आईआरएफसी है वो चीज़ों को काफ़ी हद तक और ज़्यादा इम्प्रूव करेगा। लेकिन वहीं अगर हम बात करें मिस्टर अम्बरीश वलीगा के बारे में, जो कि C N B C T V eighteen पर नज़र आ जाते हैं, मार्केट एक्सपर्ट हैं, इन्होंने बोला है कि जिस अकॉर्डिंग देखो सबसे पहली रैली किस में आई थी, वो आई थी आईआरसीटीसी में। उसके बाद एक फैसला निकल के आया था सरकार का और उस वजह से चीज़ें ख़राब हुई थी। फिर उसके बाद आरबीएनएल में रैली बनी थी, फिर इरकॉन में बनी थी और अब आईआरएफसी में। तो इनके अकॉर्डिंग बोल रहे हैं कि यहाँ से जो शेयर अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहा है तो definitely one should book the profit, यानी कि प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए इनके अकॉर्डिंग। तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या कुछ चीज़ें हैं कि जिन भी लोगों ने अपना जो प्रॉस्पेक्टस है वो शॉर्ट टर्म का बनाया हुआ था तो डेफिनेटली प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए। लेकिन हाँ, जिन भी लोगों ने ये सोच के इन्वेस्टमेंट किया था कि आज मैंने इन्वेस्टमेंट कर दिया है इसमें, अब मैं इसको अगले तीन से पाँच साल तक नहीं देखने वाला, तो आपको इन्वेस्टमेंट बनाए रखना चाहिए, वहाँ पे कोई भी सेलिंग नहीं करनी चाहिए। लेकिन अगर आपका व्यू पॉइंट यही था कि तीन से छः महीने के बीच का, तो आपको प्रॉफिट बुकिंग जो है वो डेफिनेटली कर लेनी चाहिए। बाकी और ज़्यादा जो चीज़ों की क्लैरिटी मिलेगी वो ग्यारह तारीख को मिल जाएगी। ग्यारह तारीख को क्या होने वाला है यहाँ पे आपको रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। बारह तारीख को आरबीएनएल के रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तो इन दोनों कंपनीज का जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है वो काफ़ी हद तक डिसाइड हो जाएगा और क्या कुछ कॉर्पोरेट एक्शन मिलने वाला है वो भी हमें यहाँ पे देखने को देखने को मिल जाएगा। तो ये है अब तक का अपडेट इन दोनों स्टॉक पर। बाकी वीडियो में और कुछ अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट में ज़रूर बता सकते हो। और जैसे कि मैं आप, आपके जो कमेंट्स हैं, मज़ेदार कमेंट्स हैं, उनको इंक्लूड करते हूँ, तो आप लोग भी कमेंट करिए सो that आपको भी मैं यहाँ पे इंक्लूड अगली वीडियो में कर पाऊँ। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।